2024 के अंदर बेस्ट इलेक्ट्रिक व्हीकल कौन सा हो सकता था ये तो मैंने आपको बता दिया, आपने Video देख लिया होगा, अभी पिछले दो तीन Video के अंदर ही वो आया है। लेकिन मैंने ये नहीं बताया ना अभी तक आपको कि 2024 में कौन से न्यू इलेक्ट्रिक व्हीकल्स मार्केट में आने वाले हैं, क्या हमारे को उन इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए रुकना चाहिए या नहीं। तो आज बात करने वाले हैं अपन उन्हीं कंपनीज के बारे में, उन्हीं इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के बारे में जो कि 2024 के अंदर मोस्ट प्रोबेबली चांसेस है कि लॉन्च होने ही वाले हैं। तो शुरुआत करते हैं फर्स्ट नंबर से, जो कि सिक्स जनवरी को लॉन्च होने वाला है। अनाउंसमेंट पहले ही हो चुकी है। तो मैं बात कर रहा हूँ एथर के 450 एपेक्स की। अब एथर का जो 450 एपेक्स है इसके अंदर आपको हायर रेंज मिलने वाली है और साथ में आपको जो स्पीड है वो भी एथर सीरीज की जितने भी अभी तक स्कूटर्स आए हैं उसके अंदर रैप मोड मिलता है, 90 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड मैक्सिमम मिलती है। तो इसके अंदर इन्होंने कहा रैप प्लस मिलने वाला है, मतलब सौ एक सौ पाँच तक की टॉप स्पीड देखने को मिलने वाली है। तो नो डाउट इसके अंदर आपको पावर अच्छी मिलेगी, नो डाउट इसके अंदर आपको स्पीड अच्छी मिलेगी, नो डाउट इसके अंदर आपको रेंज अच्छी मिलेगी, लेकिन नो डाउट प्राइसिंग भी आपको अच्छी मिलने वाली है, थोड़ा सा हाई प्राइस होने वाला है। 2024 के अंदर जो सेकंड स्कूटर आने वाला है वो है बजाज की तरफ से आने वाला एक और नया स्कूटर, क्योंकि बजाज अपनी लाइनअप को बढ़ाते जा रहा है। क्योंकि पहले इन्होंने बजाज चेतक प्रीमियम निकाला, फिर उसके बाद अभी टेक पैक आ चुका है, मतलब अर्बन 2024 के अंदर टेक पैक और स्टैंडर्ड वर्जन आ चुका है। अब एक और आने वाला है जिसके अंदर आपको डिस्प्ले जो है थोड़ा चेंज देखने को मिलेगा, थोड़ा रेक्टेंगल टाइप का आपको डिस्प्ले देखने को मिलने वाला है और इसके अंदर आपको रेंज जरूर हाई मिलने वाली है, क्योंकि बजाज बाकी सब चीज़ों में अच्छा है। सबसे बड़ा ड्रॉबैक इसका सिर्फ यही है कि इसके अंदर जो है ना रेंज 100 किलोमीटर तक की ही मिल रही है। तो ये थोड़ा हाई रेंज वाला स्कूटर जरूर लेके आने वाले हैं 2024 के अंदर, ये तो मुझे लगता है कंफर्म्ड है। फिर थर्ड नंबर पर आती है होंडा कंपनी, होंडा का SCE, जो कि अभी रिसेंटली जापान में जो ऑटो एक्सपो हुआ था वहाँ पर डिस्प्ले किया गया था और वही स्कूटर इंडिया के अंदर आ सकता है। और ये जो बताया जा रहा है ना इसके अंदर वही प्राइस रेंज जो होगी वो एक्टिवा से थोड़ा सा अपर साइड में होगा, मतलब एक लाख बीस हज़ार, एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास हो सकता है। अब देखो होंडा एक भरोसेमंद कंपनी है, तो ये जिस भी प्राइस पॉइंट पे लाएंगे, मतलब एक से डेढ़ लाख के बीच में अगर ये लेके आ गए तो मुझे लगता है लोग काफ़ी ज़्यादा ट्रस्ट करने वाले हैं इस इलेक्ट्रिक व्हीकल के अंदर। और साथ में ये भी हो सकता है कि स्वाइपेबल बैटरी वाला ऑप्शन आपको दे दे, ताकि और ज़्यादा ईजी हो जाए, और ज़्यादा कन्वीनियंट हो जाए, बार बार चार्जिंग की जगह हम स्वाइप स्टेशन जाए, वहाँ से हम बैटरी को स्वाइप करके अपनी राइड को आगे कंटिन्यू कर सकें। अब रेंज क्या होगी ये सारी चीज़ें तो क्लियर नहीं है, लेकिन होंडा ने जब लास्ट इवेंट में कहा था ना, जब इन्होंने अपना इलेक्ट्रिक व्हीकल अनाउंस किया था, तब इन्होंने कहा था हम 2024 के अंदर लेके आने वाले हैं। तो हाँ, ये जरूर कह सकते हैं कि 2024 में SCE जरूर आ सकता है। फिर आता है फोर्थ नंबर पर जो स्कूटर है वो भी एक पुरानी कंपनी का स्कूटर है, जो कि पहले स्कूटर बनाने के अंदर टॉप लेवल की कंपनी थी। मैं बात कर रहा हूँ LML company की। अब LML का स्टार जो कि हमने लास्ट ईयर ऑटो एक्सपो 2023 जो हुआ था दिल्ली के अंदर, वहां पर हमने उसको देखा था। अब इतना डिले तो नहीं हो सकता ना कि 2023 के अंदर डिस्प्ले किया था, 2024 के अंदर भी ना लाए, क्योंकि 2023 तो पूरा निकल गया ना। तो मुझे लगता है 2024 के अंदर आने वाला है। प्राइस पॉइंट डेढ़ लाख के आसपास रहने वाला है LML star का भी, और इसके अंदर भी आपको जो रेंज है ना काफ़ी अच्छी खासी मिलने वाली है, मतलब डेढ़ सौ किलोमीटर के आसपास की रेंज मिलने वाली है।
क्योंकि बैटरी पैक वही चार से पाँच किलोवाट आवर का मिलने वाला है इसके अंदर भी, वही मिड ड्राइव मोटर के साथ आने वाला है और पावर भी अच्छी खासी हमारे को देखने को मिलने वाली है, क्योंकि इतना टाइम ले रही है कंपनी तो मुझे लगता है कुछ ना कुछ अच्छा ही मार्केट के अंदर लेके आएगी। फिर आता है फिफ्थ नंबर पे, तो फिफ्थ नंबर पे आपने एक बाइक का नाम सुना होगा जो कि मतलब इलेक्ट्रिक बाइक की बात करें तो आज मार्केट में ज़्यादा ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। रिवोल्ट है, टॉर्क है, या फिर बात करें मैटर है, इन्होंने अभी तक अनाउंस किया है, प्रॉपर तरीके डिलीवरी स्टार्ट नहीं करी है। लेकिन डिलीवरी के अंदर अगर बात करें तो दो ही कंपनी है जो मुझे लगता है प्रीमियम सेगमेंट में, एक तो है रिवॉल्ट मोटर्स और दूसरी है टॉर्क मोटर्स। तो टॉर्क मोटर की जो क्रिटोस बाइक है उसके साथ में ही एक स्कूटर स्पाई हुआ है, वो जो स्कूटर है वो टॉर्क कंपनी का ही होने वाला है। तो टॉर्क मोटर जो है अब स्कूटर सेगमेंट में भी आने वाला है, क्योंकि स्कूटर सेगमेंट ही आज की डेट में इंडिया के अंदर हायर रेंज के ऊपर चल रहा है। मतलब सबसे ज़्यादा अगर कोई इलेक्ट्रिक व्हीकल बिक रहे हैं तो स्कूटर्स ही है। बाइक का अभी तक लोगों को ना तो इतनी अवेयर हुई है, ना ही लोग बाइक के अंदर इंटरेस्ट दिखा रहे हैं। तो टॉर्क ने क्या किया, बाइक छोड़ के अब थोड़ा सा स्कूटर के ऊपर भी इंटरेस्ट दिखाया है, तो ये स्कूटर भी आने वाला है। काफ़ी बल्कि सा स्कूटर लगाया है हमारे को बैक साइड से देखने के अंदर, और जो मोटर मिलने वाली है वो मिड ड्राइव ही मिलने वाली है, और जो बैटरी मिलने वाली है वो भी लगभग three to four kilowatt hour के आसपास की बैटरी मुझे लगता है एक्सपेक्ट है कि यही मिलने वाली है। प्राइस रेंज वही सवा लाख डेढ़ लाख के आसपास हो सकता है, मेरा ऐसा अनुमान है, और मुझे लगता है 2024 के अंदर ये फाइनली एक बार इसको लॉन्च तो कर ही देंगे। तो देखो ये थे मेरी तरफ से सजेस्ट 2024 के अंदर आने वाले almost almost confirmed electric vehicle, जिसको हम 2024 जनवरी से लेके 2024 अक्टूबर नवंबर तक मार्केट के अंदर देख सकते हैं। बाकी आपको क्या लगता है, आपके माइंड में कुछ और स्कूटर है अगर कि 2024 में आने वाला है तो कमेंट में जरूर बताना, और इसी तरीके के और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। मिलते हैं आपसे अगले Video में, ओके बाय।